ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर इंदोर में इन्वेस्टर समिट में शिवरासिज चाहन क्या कुछ कह रहे हैं आपको सुनवाते हैं चलिए रंगोलिया बनी हुई है बिद्धुत वल्ब की लड़ियों से सहर सजा हुआ है अपने इंदोर ने और मद्ध पुदेश की साड़े आठ करोड जनता ने दोनों माहें फैला के आपका स्वागत किया है मैं उन सब की ओर से आपका स्वागत करता हूँ अभिनंदर करता हूँ मित्र हमारा स्वभाग्य है भारत के प्रधान मंत्री श्रिमान नरेंदर मोदी जी परसो भी इसी मंच पर आसीरवाद देरे पधारे थे प्रवासी भारती सम्मेलन में और आज भी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का बर्च्वल उद्गाटन मानी प्रधान मंत्री जी कर रहे हैं अतुल्य भारत के अदभुत प्रधान मंत्री श्रीमान नरेंदर मोदी जी उनके नेत्रतों में एक नए भारत का उद्ग हो रहा है एक बैबफ साली भारत, एक गौरफ साली भारत, एक सम्पन्न भारत, एक सम्रिद्ध भारत, एक सक्ति साली भारत और सच मुच में आत्म निर्भर भारत बनना है आत्म निर्भर भारत के लिए मुझे बनाना है आत्म निर्भर मध्वर्देश आपके साथ मिलके उसका रोड में अब तैयार है लेकिन मैं उसके बात करूँ उसके पहले आज हम सब की प्रेरना और प्रिकास इस्तंभ के वाल भारत के नहीं क्लोवल लीडर जिन्होंने दुनिया को एक नई दिशा दिखाई है और मैं आज विश्वास के साथ क्या रहा हूँ इस मंच पर खड़े होके भौत दिकता कि यागिनी मैं दग्द विश्वमानप्ता को सास्वास सांती के पत का दिखदरसन कल भारत ही कराएगा ये देश ही कराएगा ऐसे देश के प्रिप्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी अब इस ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का उदगाटन करेंगे मानी मोदी जी तो देखिया आज से ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के शुरुवात हो गई है ये देखिये तस्वीर आपके सामने लाइफ दिखा रहे हैं हम इन दौर से ब्रिलियन कंवेंशन सेंटर की तो देखिये शिवरात सिंच चौहान ने शुरुवात कर दी है और आप वर्चुली जो है पीए मोदी जो है संभोधित करेंगे तो यह तस्वीर आपके सामने है ब्रिलियन कंवेंशन सेंटर में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की शुरुवात हो गई है यह तस्वीर है लाइफ तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और आभी शिवरासिंच चौहान ने संभोधित किया और कुछी देर में जो है पिए मोदी वर्चौली संभोधित करेंगे ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में आपको बता दे देखिए तमाम बड़े नेता और चे कंपनियों की 10,000 करोलों के निवेश की यह इन्वेस्टर समिच से 55,000 करोलों के निवेश की उमीद है तीन सो द्योग पत्यों से शियम शिवरास्तिन चौन की वन टूवन चर्चा हुई थी आपको बता दे देखिए रोड शो भी किया था पूने मुंबई दिल्ली बैंगलॉर में रोड शो किया था बड़े बड़े बिजनसमैन से उन्होंने मुलाकात की थी और सभी ने दुवात हो गई है इन्वेस्ट समिट की तो देखिए ये एक गेम चेंजर और मील का पत्थर साबित होगा ऐसा वो क्या मंतरी शिवरासिक जोहाने कहा है